नमस्कार, स्वागत है एक नए वीडियो में। आज हम जानेंगे HDFC Life के बारे में। स्टडी कर रहा था, Technical Analysis कर रहा था। इस वीडियो का मकसद कुछ हिंट करना है, समझाना नहीं है, बल्कि प्रॉब्लम शेयर करना है। HDFC Life के मल्टीपल टाइम फ्रेम्स पे मल्टीपल सिग्नल्स मिल रहे हैं, कहीं बाय, कहीं सेल, कहीं होल्ड, कहीं इग्नोर। आपको क्या लगता है, आप जरूर शेयर करिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। HDFC Life हमको पता है एक, एक है, लाइफ इंश्योरेंस कंपनी है। इन्होंने हाल ही में एक्साइड इंश्योरेंस को भी खरीदा था। हाई देखिए 711 का बनाया है, 52 वीक हाई है, लो बना है 511 का और अभी चल रहा है 591 के आसपास। अच्छा है, स्टॉक भी बहुत बड़ा है, 80.8 है। अगर आप इंडस्ट्री भी देखें तो 45.7 पे है। डेट भी है, थोड़ा बहुत चलता है। daily टाइम फ्रेम पे देखेंगे, weekly, monthly सब टाइम फ्रेम्स पे देखेंगे, आरएसआई देखेंगे, एमएसीडी देखेंगे, सब कुछ देखेंगे। आ, बहुत सारी ट्रेंड लाइन्स दिख रही होगी, इसको छोड़ देंगे अभी। आ, हम जंप करेंगे अभी ज़ीरोधा पर, पर फिलहाल हमको ट्रेंड लाइंस दिख रही हैं, एक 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 फॉलिंग ट्रेंड लाइन दिख रही है, उस पर रेजिस्टेंस दिख रहा है। क्योंकि यहाँ पर लाइंस बहुत हैं इसलिए ज़ीरोधा पे तुरंत स्प्रेड करते हैं, वरना बहुत कंफ्यूजन हो जाएगी। तो अगर आप इस यहाँ पर देखोगे ना, तो आपको क्या दिख रहा है यहाँ पर, एक रेजिस्टेंस, सॉरी एक रेजिस्टेंस, यहाँ फिर रेजिस्टेंस, यहाँ फिर रेजिस्टेंस। अब इस फॉलिंग ट्रेंड लाइन पे इसको बार बार रेजिस्टेंस मिल रहा है, लेकिन हम क्या देख पा रहे हैं यहाँ पर कि यहाँ पर इसने एक बहुत ही daily टाइम फ्रेम पे, स्मॉल टाइम फ्रेम में एक डबल बॉटम बना दिया। डबल बॉटम बनाने के बाद जो अब लोअर लो का एक पैटर्न चल रहा था वो यहाँ से रिवर्स होता हुआ दिख रहा है। अगर आप यहाँ पे थोड़ा सा इसको जूम कर लो, आप एक्स्ट्राऑर्डिनरी जूम कर लो आप, तो आपको लग सकता है कि यहाँ से इसने एक लो बना के, एक हायर लो बना के हायर हाई बनाने की प्रैक्टिस में है, लेकिन यहाँ पे रेजिस्टेंस भी है, इस बात को याद रखिएगा। रेजिस्टेंस है, लेकिन अगर आप देखोगे ये 3 दिन का फॉल आया था। लाइफ इंश्योरेंस सेक्टर में ना अभी इशू भी चल रहा था थोड़े दिनों पहले तक, कंफ्यूजन थी कि सरेंडर वैल्यू क्या होगी, उस पर कोई क्लैरिटी नहीं थी। वहाँ से क्लैरिटी आ चुकी है, स्टॉक भी जंप कर चुका है, वॉल्यूम भी आ चुकी है। अब आप क्या देख रहे हो कि ये गिरने के बाद हल्का सा ऊपर आ रहा है। तो अगर आप इन 3 कैंडल्स को देखिए आप, तो एक रेड कैंडल बनी है, एक डोजी बनी है और एक ग्रीन बनी है। क्या ये Morning Star नहीं है? हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है। एक, एक डाउन, या देखिए या तो एकदम नीचे बने तो होता है, या फिर एक आ, हल्के से डाउन ट्रेंड में बने या डाउन मूव में बने तो भी हम उसको Morning Star कंसीडर करते हैं। ठीक है, ये हमने देख लिया यहाँ पर कि भैया Morning Star बन रहा है, लेकिन डबल टॉप बना है। लेकिन इशू क्या है कि एक फॉलिंग ट्रेंड लाइन यहाँ पे रेजिस्टेंस दे रही है और इस पे पहले भी रेजिस्टेंस ने ले चुका है। अब यहाँ पर इशू क्या है, अगर यहाँ पे मैं मूविंग एवरेज लगाता हूँ तो अब मूविंग एवरेज लगाने के बाद मैं अगर इसको जूम करूँ और ताकि हमको और क्लैरिटी में दिख पाए, तो हम देख रहे हैं क्या कि इसने जो Morning Star बनाया है वो 50 DEMA पे बनाया है और जहाँ इसने आज क्लोज़ किया है वो 100 DEMA है। तो एक ही दिन में इसने 50 DEMA से 100 DEMA की दूरी क्लोज कर दी है। हो सकता है इसके ऊपर भी चला जाए, लेकिन 200 DEMA का रेजिस्टेंस ऊपर अभी भी बना ही हुआ है और 200 DEMA के साथ साथ एक फॉलिंग ट्रेंड लाइन भी है। तो दो रेजिस्टेंस ऊपर मौजूद है, ये बात हमको ध्यान रखनी है। ये तो बात हो गई फॉलिंग फॉलिंग ट्रेंड लाइन की, मूविंग एवरेज की। अगर आप देखोगे इस लेवल पर ही आप देखो तो पहले भी अगर मैं एक ट्रेंड लाइन कुछ इस तरह से ड्रॉ करूं, हॉरिजॉन्टल लाइन में एक ड्रॉ करूं, तो आप देखोगे क्या यहाँ पे रेजिस्टेंस सपोर्ट का गेम पहले भी हो चुका है। यहाँ पर देखिए आप, यहाँ पर देखिए, तो पॉसिबिलिटी है कि यहाँ से टकरा के ये फिर नीचे आ जाए, लेकिन अगर इसको ब्रेकआउट देना है तो क्लियरली इसको यहाँ पर हायर हाई बनाना पड़ेगा। तो ये तो हो गई daily टाइम फ्रेम की बात। मूविंग एवरेजेस देख लिए जो हमको सपोर्ट नहीं करते हुए नजर आ रहे हैं। अब इस daily को कन्वर्ट कर लेते हैं weekly पे, देखते हैं weekly क्या बता रहा है। weekly कन्वर्ट कर लिया हमने, तो अगेन जो हमने रेजिस्टेंस यहाँ पे जो ड्रॉ लाइन ड्रॉ की थी, इसी को हम अगर आगे बढ़ा दें तो आपको दिखाई देगा कि weekly पे भी इस इस पॉइंट पे रेजिस्टेंस है। तो ऐसा नहीं कि छोटा मोटा रेजिस्टेंस है, काफ़ी चला आ रहा है। और weekly पे हम क्या देख पा रहे हैं कि क्लियरली, बहुत ही क्लियरली एक डाउन ट्रेंड में है, कोई डाउन ट्रेंड का रिवर्सल नहीं आया है। यहीं पे इसने हाई बनाया है, यहीं से रिजेक्ट होकर नीचे आया, तो नीचे आ सकता है बिल्कुल, यहाँ भी नीचे आया है, यहाँ भी स्ट्रगल किया है, ट्रेंड लाइन पे रेजिस्टेंस लेना कोई नई बात तो है नहीं, यहाँ से भी नीचे आया। अब यहाँ पर इशू क्या है, अब अगर हम यहाँ पे मूविंग एवरेजेस लगा लें, आरएसआई लगा लें, एमएसीडी लगा लें, तो हमको एक चीज़ देखने को मिलेगी। जूम करते हैं इसको, तो 200 weekly से इसने सपोर्ट लिया है, लेकिन 200 सॉरी 100 और 50 weekly एक्सपोनेंशियल बिल्कुल ऊपर बैठे हैं रेजिस्टेंस के तौर पे, सेम जहां हमने रेजिस्टेंस देखा था वहीं पर। तो यहाँ पर भी ऊपर हमको रेजिस्टेंस दिख रहा है दोनों तरफ से, daily बेसिस पर ही weekly बेसिस पर। लेकिन यहाँ पर स्टोरी और भी दिलचस्प है। अगर मैं इसको हटा दूं, मूविंग एवरेजेस को एक मिनट के लिए मैं इसको हटा दूं यहाँ पे, तो हम देखेंगे यहाँ पे आरएसआई और एमएसीडी। आरएसआई लगातार डाउन ट्रेंड बना रहा है। अगर आप इस तरह से भी ड्रॉ करोगे तो आपको यहाँ पे दिखाई देगा कि आरएस आरएसआई भी रेजिस्टेंस लाइन के पास है। ये डाउन ट्रेंड फॉलो करने के पूरे पूरे चांसेस हो सकता है कि ये यहाँ भी नीचे आ जाए, राइट। ये तो बात हो गई आरएसआई की। अब एमएसीडी देखते हैं। एमएसीडी को आप इसको एक्सपेंड करेंगे ना तो आप देखोगे कि हल्के हल्के ग्रीन टाइम्स, ग्रीन हिस्टोग्राम्स बने हुए हैं, तो वहाँ से रेजिस्टेंस आ रहा है, डाउन डाउन और डाउन। यहाँ भी हमको सिग्नल लाइन नीचे जाती दिख रही है। यहाँ पे कट जरूर किया है, पॉजिटिव सिग्नल हो सकता है, लेकिन क्या पहले यहाँ पे नहीं कट किया था, यहाँ पे नहीं कट किया था। जब जब ग्रीन आता है तो ये तो जबकि ग्रीन पॉजिटिव में था, अब तो ग्रीन नेगेटिव में है, अब तो नेगेटिव है, हम नेगेटिव में इसने कट किया सिग्नल लाइंस को। हम काम करते हैं हॉरिजॉन्टल लाइन की जगह वर्टिकल लाइन ले लेते हैं। वर्टिकल लाइन लेंगे हम यहाँ से, और वर्टिकल लाइन को हम, ये एक ग्रीन स्पॉट है यहाँ पे हम प्लेस कर देते हैं, ये एक ग्रीन स्पॉट है यहाँ प्लेस कर देते हैं, ये ग्रीन स्पॉट है यहाँ प्लेस कर देते हैं, और एक ये ग्रीन स्पॉट है। तो चार हमने प्लेस कर दी है। अब हम इसको कंपेयर करेंगे अपने चार्ट से, ठीक है। तो पहला स्पॉट यहाँ पे इसको रेजिस्टेंस मिला था, जहाँ हल्का सा ग्रीन होता फिर रेड हो गया था, नीचे गया। फिर सेकंड टाइम जो एक हमको तीन दिन का मिला था हिस्टोग्राम ग्रीन, वहाँ से इसको रेजिस्टेंस मिला है और ये नीचे आया है। फिर ऊपर जाने की कोशिश की है, फिर उसको ग्रीन हिस्टोग्राम मिला, फिर वहाँ से रेजिस्टेंस किया, नीचे आया। तो अब देखेंगे, जैसे कि हमने यहाँ देखा है कि अब एक और ग्रीन बन रहा है, तो क्या गारंटी है कि यहाँ से ये रेजिस्टेंस लेके एक नया नीचे नहीं बनाए? बिल्कुल बना सकता है। तो हमने daily बेसिस पे देख लिया, weekly बेसिस पर भी देख लिया, आरएसआई भी देख ली, एमएसीडी भी हमको क्या कहानी बताने की कोशिश कर रहा है वो भी हमने देख ली। अगर एक बार को आप हटा भी दो आरएसआई और इसको थोड़ा सा ऊपर कर लो तो आपको दिखाई देगा क्लियरली जो हम दिखाना चाह रहे हैं, जो आपको दिखाई देगा कि एक रेजिस्टेंस और वहाँ से जहाँ जहाँ इसने ग्रीन हिस्टोग्राम बनने की कोशिश की है और बहुत ही वीक कमज़ोर से ग्रीन हिस्टोग्राम बने, उसके बाद से इसमें रेजिस्टेंस ज़रूर आया है। तो कॉशन रह के लेना है, ना बाय सिग्नल बन रहा है ना सेल सिग्नल बन रहा है। daily पे हमको बाय दिख रहा था, Morning Star दिख रहा था, लेकिन ऊपर हमको रेजिस्टेंस भी दिख रहा है, daily पर भी दिख रहा है, weekly पर भी दिख रहा है। अब इसको कन्वर्ट कर लेते हैं monthly पे, क्लीन कर लेंगे तब करेंगे। अब हमने ड्रॉ कर लिया इसको monthly बेसिस पर सेम HDFC Life को। अगर आपको पहला हम ट्रेडिंग वाला याद होगा तो ये नीचे एक लाइन आती हुई दिखाई दी थी, ये एक सपोर्ट लाइन थी। इस सपोर्ट लाइन को अगर आपको ड्रॉ करना है तो monthly बेसिस पर आप इसको कुछ इस तरह से ड्रॉ कर लीजिए, तो आपको एक सपोर्ट लाइन दिखाई मिलेगी। और इसकी क्या खासियत है, आप देखो यहाँ पर तो एक टच है ही है, आप इसको भी चाहो तो आगे बढ़ा सकते हो ऐसे, कोई ठीक है। यहाँ पे भी देखिए एक टच किया इसने, यहाँ पर टच करने की कोशिश की लेकिन आया नहीं, यहाँ पे टच हुआ और यहाँ पे टच हुआ, तो इस पे सपोर्ट लेके ऊपर जा सकता है। तो एक थियोरी तो ये है क्या कि यहीं से रेजिस्टेंस लेके फिर ये इसी को फॉलो करते हुए आगे जाएगा, राइट, पॉसिबल है। लेकिन क्या किसी किसी चार्ट पैटर्न को ये रिजेंबल कर रहा है? <laughs> बिल्कुल कर रहा है। अगर आप देखो तो ये बन गया एक हेड, ये बन गया एक शोल्डर और ये बन गया राइट हेड। Monthly बेसिस पर एक बेरिश कैंडल बनाया है मल्टीपल टाइम 2019 से आप समझ लीजिए। तो ये जो इसका रेजिस्टेंस, ये जो इसका हाइट है, यही बन जाएगा इसका रेजिस्टेंस। और अगर आप देखोगे तो नीचे कहाँ तक आ रहा है, ये नीचे 200 उसके भी नीचे आ रहा है। तो जरूरी नहीं कि हर बार हर चार्ट पैटर्न हर एक्टिवेट हो, बट हम एक analysis कर रहे हैं, चार्ट के analysis कर रहे हैं, फंडामेंटल analysis तो है नहीं क्या चार्ट बताने की कोशिश कर रहा है, ये कर रहा है। हो सकता है कि अगेन जैसा कि हमने पहले से किया कि यहीं से सपोर्ट लेके फिर एक हायर हाई बना दे। यहाँ भी तो हाई ही है, ये भी तो टच पॉइंट हाई है, इसका टच पॉइंट हाई है, इसका टच पॉइंट हाई है, आगे जाके यहाँ टच करेगा। तो अगर इसी लाइन को आप अगर आप आगे ड्रॉ कर लो, हम थोड़ा सा आगे ड्रॉ कर लेते हैं इस तरह से कुछ, तो आप देखोगे कि अगला टच पॉइंट यहाँ कहीं आएगा। तो हाई जाने के चांसेस भी हैं, लो जाने के चांसेस भी हैं। यहाँ पर और क्या देखने वाली बात है, अगर हम यहाँ पे देखें एम ए सी डी, तो देखेंगे कि अगेन एक नेगेटिव सिग्नल दिख रहा है और सिर्फ डाउन ट्रेंड पे ही है अभी monthly बेसिस पर, क्योंकि इतना ज़्यादा हुआ भी नहीं। तो हर तरह के Mixed Signal हैं, daily बेसिस पर हमने देखे, monthly बेसिस पर हमने देखे, weekly बेसिस पर हमने देखे। तो आपका क्या कहना है, आपको क्या लगता है यहाँ क्या इस फॉलिंग ट्रेंड लाइन के रेजिस्टेंस को तोड़ते हुए ऊपर जाएगा या यहीं से रेजिस्टेंस फेस करेगा? क्या ये जो Morning Star पैटर्न बना हुआ है क्या इसको फॉलो करेगा? HDFC Life में बस पहले से ही है, याद रखना मेरा सेल्फ इंटरेस्ट हो सकता है, मेरे या किसी के भी कहने पे आपको खरीदना बेचना नहीं है। सेबी रजिस्टर्ड के भी कोई बोले तो भी खरीदना बेचना नहीं है, आपको analysis करनी है, दूसरे के analysis लेके फिर करनी है, वरना उधार की ज़िंदगी तो क्या ही कोई जिएगा, राइट। तो फंडामेंटली अगर हम इसको क्विकली देख लें तो हम पहले देख चुके हैं इसका हाई पीई है। अगर आप इसके चार्ट में आओगे और इसका पीई रेशो देखोगे तो नीचे से ऊपर गया है, अब पीई रेशो नीचे है और अर्निंग ऊपर है। अगर इसने वापस कैचअप करने की कोशिश की तो ऊपर जा सकता है, बट ये तो तीन साल की कहानी थी, पाँच साल की कहानी देख लेते हैं, दस साल की देख लेते हैं। दस साल में आप देखोगे या एक डबल बॉटम टाइप बनाया, फिर ऊपर गया हाई बनाया, फिर नीचे डबल बॉटम टाइप बना रहा है, हो सकता है फिर एक हाई बना दे, और पिछली बार वाला हाई जो था वो उससे पहले वाले हाई से ऊपर था, तो वैसे ही चार्ट बना हुआ है। तो मल्टीपल सिग्नल्स हैं, कहीं भी कोई क्लैरिटी नहीं है। अगर आप इसका क्वार्टरली देखोगे तो कुछ खास सेल्स भी नहीं है, कुछ खास नेट प्रॉफिट भी नहीं है, स्ट्रगल ही कर रहा है तीन सौ से चार सौ के बीच में। कोविड के बाद से जो उसमें तकलीफ हुई थी वो अभी तक झेल रहा है ये। अगर आप इसके इन्वेस्टर्स में जाओगे तो प्रमोटर्स ने हल्का हल्का अपना सेल सेल किया है, उनको भी बनना था पैसा। एफ आई एस ने देखिए छब्बीस से बढ़ा के तीस पे ले आए हैं, ऐसा नहीं है लेकिन इकतीस तक था, थोड़ा ऊपर नीचे चलता रहा जैसे जिसकी स्ट्रैटेजी होती है। डी आईज भी देखेंगे इन्होंने थोड़ी सी बाइंग की, सेलिंग की, बाइंग की, सेलिंग की, यही चल रहा है, थोड़ा सा इन्होंने बढ़ाया हुआ है। तो डी आई में भी S B I mutual fund है यहाँ पे। पब्लिक में, पब्लिक में आपको एक्साइड भी मिल जाएगा जिनको कुछ दिया गया है शेयर इंडस्ट्रीज, क्योंकि उन दोनों के बीच में एक डील हुई थी, तो आपको डी आई आईज बढ़ते घटते दिखेंगे यहाँ पर भी, दैट इज़ फाइन. तो मेरा ये वीडियोज़ बनाने का एक जो रीज़न था वो ये था, क्वेश्चन क्या आपको क्या लगता है कौन सा चार्ट पैटर्न सही जाएगा, क्या daily बेसिस पे इसको ब्रेकआउट मिलेगा, क्या यहाँ से इसको हायर हाई बनाएगा, या weekly बेसिस पर रेजिस्टेंस मिल रहा है वहाँ से टकराएगा, टू हंड्रेड DEMA का सपोर्ट लेगा, हंड्रेड DEMA का रेजिस्टेंस लेगा, आपको बताना है और करनी है analysis. काफ़ी Mixed Signal है HDFC Life के, कोई क्लियर सिग्नल नहीं है। आपको क्या लगता है जरूर share करिएगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक share सब्सक्राइब। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।